जी अस्सलाम वालेकुम क्लास बेटे, क्या हाल चाल है आप सबके? बेटा आज हमारा जो टॉपिक है वो हम प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड को पढ़ रहे थे कि अगर बायोलॉजी के अंदर एज ए बायोलॉजिस्ट कोई प्रॉब्लम खड़ी हो जाए जो रिलेटेड हो बायोलॉजिकली चीज़ों के साथ, तो उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम एक सिंपल सी टेक्निक का सहारा लेते हैं, जिसमें सबसे पहले अपने पॉइंट था रिकॉग्नाइज द बायोलॉजिकल प्रॉब्लम, मसले की शनाख्त करना, उसको पहचानना। जब आपको मसला समझ में आ जाए, आप उसकी शनाख्त कर लें, आप उसको डिफ़ाइन कर सकें कि भाई ये हुआ था, ऐसे है, ये है, वो है। फिर अगला स्टेप होता है बड़ा ही ज़बरदस्त, वो होता है ऑब्जर्वेशंस, मुशाहिदा करना। As a first step in in solving a biological problem, biologist recalls his her previous observations और मेक न्यू वंस। ठीक है जी। तो जैसे ही मसले की पहचान हो जाती है तो बायोलॉजिस्ट क्या करता है कि वो पहचान करने के दौरान किए गए मुशाहिदात या उसके बाद जो नए मुशाहिदे करने हैं उस प्रॉब्लम से रिलेटेड, उन सारों को इकट्ठा करना शुरू कर देता है। जो ऑब्जर्वेशंस होती हैं बेटा, मुशाहिदा, are made with five senses of vision. ठीक है, आपके पास जो पांच सेंसेस होती हैं उसमें होती हैं विजन देखना, हेयरिंग सुनना, स्मेल सूंघना, टेस्ट चखना, टच छूना या छूने को महसूस करना। तो कोई भी इंसान इन पांचों को इस्तेमाल करके चीज़ को ऑब्ज़र्व करता है। जैसे आप खाना खा रहे हैं तो पहले आप आंखों से खाने को देखते हैं कि ये फ्रेश है या दिखने में कैसा है। फिर नाक से उसे स्मेल करते हैं कि इसकी स्मेल अच्छी है या ये ख़राब तो नहीं है, कहीं पुराना तो नहीं है, बासी तो नहीं है। फिर आप उसको हाथों से तोड़ते हैं और ज़ुबान पर रखते हैं। जैसे ही ज़ुबान पर रखते हैं आपको टेस्ट आता है। तो देखो, खाने को दूर से देखने से लेकर उसे ज़ुबान पर रखे चखने तक आपने अपनी तमाम सेंसेस का इस्तेमाल किया। इसी तरह कोई डॉक्टर के पास जाओगे तो डॉक्टर भी पहले आपको आंखों से देखता है, तो फर्स्ट इंप्रेशन बनाता है, ऑब्ज़र्व करता है कि आपकी हालत कैसे है। अगर तो आप कह रहे हैं ना, हाय डॉक्टर साहब बड़ी तबीयत ख़राब हो गई है मेरी, तो डॉक्टर समझ जाता भी ये बहुत ज़्यादा पेन में है। ठीक है, तो पहले वो आंखों से देखता है, ऑब्ज़र्व करता है, फिर वो आपसे पूछता है क्या हुआ, और अपने कानों से सुनता है और कानों से ऑब्ज़र्व करता है। फिर वो इसी ऑब्ज़र्वेशन के तनाजुर में ज़हन में सोचता है कि ठीक है इसका बुखार चेक कर ले, तो वो एक थर्मामीटर आपको लगा देता है, उससे फिर वो ऑब्ज़र्व कर लेता है, थर्मामीटर से भी वो ऑब्ज़र्व करता है।
ठीक है जी। तो इसी तरह डॉक्टर भी आपको चेक करने के लिए ऑब्जर्वेशंस का सहारा लेता है, सेंसेस को इस्तेमाल करते हुए। ठीक है बेटा, अब ये हो गई आपके पास एक चीज़। कहता है ऑब्जर्वेशंस दो तरह की हो सकती हैं, एक क्वालिटेटिव और एक क्वांटिटेटिव। क्वालिटेटिव ऑब्जर्वेशंस बेटे आमतौर पे वो ऑब्जर्वेशंस होती हैं जिसको बुनियादी तौर पर क्वालिटी के ऊपर बयान किया जा सकता है। कैसे? जैसे आपको बुखार हो तो आपकी अम्मी अक्सर आपके सर पे, माथे पे हाथ लगाती हैं और कहती हैं हाँ बुखार है और काफ़ी तेज़ है या है, हाँ नहीं अभी ज़्यादा नहीं हुआ लेकिन है, ऐसे भी कभी-कभी कहती हैं। लेकिन क्या वो एक्यूरेट बताती हैं कि आपको बुखार कितना है? तो जवाब है नहीं। तो क्वालिटेटिव जो है वो बेसिकली अंदाज़ा होता है, जो क्वांटिटेटिव है वो मेजरेबल होता है, क्वांटिटी वाइज लिखा भी जा सकता है। हाथ से बुखार चेक किया तो ऑब्जर्व है कि हाँ जी बुखार है, लेकिन जब थर्मामीटर से करोगे तो एग्जैक्ट पता चल जाएगा कि कितना बुखार है। तो ये होता है जी क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव का फ़र्क। मैं आगे भी बताता हूँ। कहता है quantitative observations are considered more accurate. मैंने अभी बताया कि जो क्वांटिटी वाइज हो, जिनको नापा जा सके, जिनको मैथमेटिकली आगे बयान भी किया जा सके, वो ज़्यादा बेहतर है than the qualitative ones, because the former, former कहते हैं पहले वाली quantitative, are invariable and measurable. ठीक है जी, ये मापने के काबिल है, and can be recorded in terms of numbers. जैसे मैंने कहा ना थर्मामीटर से चेक किया तो आप कहोगे 101, तो आप नंबर्स की सूरत में बता सकते हो, जबकि हाथ ला-, लगा के आप सिर्फ ये तो बता सकते हो कि माथा गर्म है, लेकिन कितना बुखार है ये नहीं बता सकते। ठीक है बेटा, एग्जाम्पल्स हैं इसके आगे क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव की, ये आपने दोनों एग्जाम्पल्स खुद पढ़नी है, मैं इनके बारे में कुछ नहीं बताऊंगा, और मज़े से पढ़िए और इसको समझिए। ओके बेटे, अल्लाह हाफिज़।